हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है Engineer Khopdi. तो आपके पास गाड़ी होती है, गाड़ी में बहुत सारी चीज़ें ऐसी बनाई जाती है जो कि रोज़ाना या महीने में एक आध बार देखने के लिए बनाई जाती है, ताकि अगर आप उसको बार बार महीने में देखते रहेंगे एक आध बार भी तो आपकी गाड़ी कभी आपको धोखा नहीं देगी। लेकिन अगर आप उस चीज़ के बारे में जानते ही नहीं कि वो चीज़ आपको देखनी है, उसका क्या मतलब है, तो फिर आपकी गाड़ी कभी भी चलते चलते रास्ते में बंद हो सकती है और आपको धोखा दे सकती है। ऐसे ही एक टिप्स, ऐसे बहुत सारे टिप्स होते हैं, तो उन्हीं में से एक टिप्स मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ कि आपने देखा होगा, मैं गाड़ी के पास आपको जूम करके दिखाना चाहता हूँ। आप ये देखिए, ये एक इंडिकेटर दिया हुआ होता है, ये यहाँ पे लाल रंग का हो गया है। ये जनरली सफ़ेद होता है लेकिन अभी ये लाल हो गया। आप ध्यान से देखिए, मैं दिखाने को आपको कोशिश करूँगा इसको। ये देखिए, ये इंडिकेटर होता है, ये आपको लाल रंग यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसका क्या मतलब होता है? कई लोग होंगे, आप गाड़ी चला रहे होंगे, दो साल से तीन साल से गाड़ी चला रहे होंगे, लेकिन कभी आपने इस छोटी सी चीज़ के बारे में सोचा भी नहीं होगा कि इसका क्या मतलब होता है। ये आपको कभी-कभी चेक करते रहना चाहिए। ये आपको रोज़-रोज़ चेक करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब भी आप अप, अपनी गाड़ी की सर्विस कराएं तो आपको इस, इसको ज़रूर चेक करें, या महीने में एक बार आपको इसको ज़रूर चेक करना चाहिए। चलो अब बात करते हैं कि इसका क्या मतलब होता है और क्यों ये लाल हो जाता है। तो ये आप देख रहे हैं, ये आपकी गाड़ी का air filter है। आपके ट्रैक्टर में भी आजकल नए ट्रैक्टरों में इसी तरह के air filter आ, आने लगे हैं। पहले आते थे कि वो पुराने हवा महल जिसको बोलते थे उस तरह के होते थे सीधे, लेकिन अभी इसी तरह के air filter, हवा वाला filter इसको बोलते हैं, हवा वाला filter इसी तरह के आने लगे हैं। तो ये देख रहे हैं आप, इधर से हवा खींची जाती है और इधर से इंजन में जाती है, और ये आपको जिधर से इंजन में खींचते हैं air filter के पास में ये आपको दिख जाएगा कहीं ना कहीं। तो अगर ये लाल हो गया है तो इसका मतलब ये है कि इसके अंदर जो आपका air filter है वो आपका पूरा गंदा हो चुका है, वो ब्लॉक हो चुका है, वो सही से पूरी हवा नहीं दे रहा है। हवा तो जा रही है उससे, लेकिन जितनी इंजन को चाहिए उतनी नहीं जा रही है। और अगर उतनी इंजन आपके, उतनी हवा आपके इंजन को नहीं जाएगी तो आपका इंजन सांस कैसे लेगा? ये वही है, समस्या हो सकती है, जैसे कि इंसान को सांस लेने में दिक्कत हो जाए तो वो पूरा काम नहीं कर पाएगा। इसी तरह से आपका इंजन भी, अगर ये लाल बैंड आपका दिखने लगा है तो आपका इंजन भी पूरी अच्छी तरह से सांस नहीं ले पा रहा है। सांस नहीं, नहीं ले पाएगा तो कैसे पिकअप देगा और कैसे पावर देगा। तो इसका इंडिकेशन का मतलब यही है कि आपका filter ब्लॉक हो चुका है। आपको उस filter को या तो खुद से साफ़ करिए या आप उसको आ, किसी मैकेनिक से, आपके आसपास के मिस्त्री से जाके साफ़ कराना होता है। इस इंडिकेटर का यही मतलब होता है। और आ, इससे पहले वाले वीडियो में मैंने ये बना रखा है कि कैसे आप गाड़ी का air filter साफ़ करें, तो वो आपको दिख जाएगी। अगर नहीं है तो भी आप देख सकते हैं, बहुत सारी वीडियो इस पे बनी हुई है कि गाड़ी का air filter कैसे साफ़ करें। तो गाड़ी का air filter अगर आपने साफ़ कर लिया है तो ये आपको लाल ही रहेगा। आपको खुद से, आप नीचे देखिए, आपको करना ये होता है कि जब आप filter साफ़ कर लेते हैं, ये आपको समझाने के लिए लाल हो जाता है। ये ऐसा बनाया गया है कि जब आपका filter ब्लॉक हो गया तो लाल हो गया। तो जब आप filter को साफ़ कर लेंगे तो फिर आपका काम ये बनता है कि आप इसको यहाँ से पीछे से, ये आप देखिए पीछे की साइड से उंगली से इसको दबाएंगे तो फिर से ये सफ़ेद हो जाएगा या हरा हो जाएगा। किसी किसी गाड़ी में हरा होगा, किसी किसी गाड़ी में सफ़ेद हो जाएगा। इसका हरे और सफ़ेद होने का मतलब यही है कि अब आपका filter जो है वो पूरा आपने साफ़ करके तब आपको ये सफ़ेद करना है। ऐसे नहीं कि आपने इसे दबा दिया और filter साफ़ नहीं किया तो उसका कोई मतलब नहीं है, फिर ये लाल हो जाएगा। तो ये देखिए, ये मैं इसको सफ़ेद कर देता हूँ, इसको दबा देता हूँ। ये देखिए, ये रीसेट हो गया है। पहले ये लाल था, अब ये किसी कलर का नहीं है, सफ़ेद रंग का आपको दिखेगा, लाल नहीं दिखेगा। ये आप देखने की कोशिश करिए। तो ये मैंने दिखाने के लिए, आपको दिखाने के लिए ये किया था कि कैसे ये फंक्शन करता है। air filter को आप साफ़ करिए, इसका मतलब क्या होता है, लाल होने का मतलब क्या है और आपको क्या करना चाहिए अगर आपकी गाड़ी के air filter का इंडिकेटर लाल हो जाता है तो। तो आज की इस वीडियो में मैंने यही बताने की कोशिश की कि कैसे आप अपनी गाड़ी का रख रखाव अच्छे से कर सकते हैं। ऐसा एक टिप्स मैंने आपके साथ शेयर किया। तो अगर आपको ये छोटी सी वीडियो मेरी पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी आपका कमेंट है वो आप कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर बता सकते हैं। मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।